गुरखपूर न्यूस टीवी चैनल की एंकर दिलजीत कौर के ससूर का दिर रात मेडिकल कालेज में इलाज के दौरान निधन हो गया वो लंबे समय से बिमार चल रहे थे परिवार के एक बुज़र के निधन पर परिवार और रिष्देदारों में शोक की लहर है 9 सितमबर 1949 को जन्मे सरदार कुलवन सिंग के प्रारंबिक शिच्छा दिच्छा कुरुचेतर के किदवई इंटर कालेज से हुई थी शिच्छा पूरी करने के बाद उन्होंने सिख रेजिमेंट आर्मी में करीब 10 साल नोकरी की जिसके बाद उन्होंने आर्मी की नोकरी को छोड़ कर रेलवे की सेवा की रेलवे से 27 सितमबर 2009 को सेवा नेवरित के बाद वो समाज सेवा के कारी में लग रहे सुर्गे सरदार कुलवन सिंग कुछ दिन पहले ही एक मार दुरगटना में हुए ब्रेन हैमरेज के करण उन्हें गुरखपूर के मेडिकल कालेज में भरती कराया गया था लेकिन काफी इलाज के बाद भी डॉक्टर उन्हें बचा नहीं सके सुर्गे सरदार कुलवन सिंग का अंतिम संसकार पूरी रिती रिवाज के साथ राप्ती नदीत प्रट पर उनके परिवार रिष्टेदार और दोस्तों के बीच किया गया सुर्गे सरदार कुलवन सिंग अपने पीछे अपने पतनी दो बेटे दो बहु चार नाती पोतों को छोड़ गए हैं दुख की इस घड़ी में इस उसर पर जटाशंकर पुरुद्वारे के अध्यच जश्पाल सिंग गुरखबूर न्यूस टीवी चैनल के परवंद निदेश के मंसंपादक हनुमान सिंग भगेल पूर मेर डॉक्टर सत्या पांडे सांसत परतिनीदी शरोड निशाद अधिव सरदार जगदीब सिंग सरदार एसके सिंग लक्की अजय शिर्वास्तो सतीष गुपता हर्श सिंग भगेल परविण कुशवाहा शीव सहाय पाल तबरेज सिद्धी की चंदन निशाद आधि ने शिर्धानजली अर्पित किया